गदर मूवी या फिर गदर टू में जिस तरह से हिंदुस्तान पाकिस्तान का अलग होना दिखाता है, जिस तरह से पार्टीशन के वक्त का समय दिखाया जाता है, उससे कुछ एक कदम आगे बढ़ के, लेकिन कदम से कदम मिला करके जो है ये वाली वेब सीरीज उस सीन को बहुत अच्छे तरह से क्रिएट करने में कामयाब होती है। और वैसे तो आपने डॉन लोगों की कहानी बहुत सुनी होगी, जो कि भाई बहुत गरीब या फिर सड़क पे होता है और उसके बाद से उठ करके एक छठा हुआ बदमाश, बदमाश से गुंडा, गुंडा के बाद से डॉन, भाई जो भी कह लो वो बन जाते हैं। तो ये कहानी कुछ इसी तरह से काम करती है। सो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले सिर्फ एक रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को SUBSCRIBE कर लो, बेल का बटन दबा लो, वीडियो को एंड तक जरूर देखना। सो, बंदा हाजिर है और मैंने देखा है Sultan Of Delhi. ये वेब सीरीज कैसी है, क्या ये आपके टाइम वेस्ट करने वाली है या आपको एंटरटेनमेंट देने वाली है? इस सवाल के जवाब को पूरा करने से पहले आते हैं कि भाई इस वेब सीरीज में कहानी क्या दिखाई जा रही है। कहानी में दिखाया जाता है कि टाइम है 1947 का, जब आजादी घोषित हो जाती है और उस वक्त में जिस वक्त इंडिया पाकिस्तान का विभाजन होता है उसी वक्त जो है यहाँ पे hero लाहौर से इंडिया आ रहा है। अब इंडिया आने के बाद वो बच्चा जो है किस तरह से बड़े से बड़ा काम कर लेता है, हर वो इलीगल काम करने के लिए तैयार है जिसके लिए सरकार की मनाही है। बात करना चाहूंगा लीड रोल के बारे में। यहाँ पे आपको tahir raj bhasin दिखने वाले हैं और ये भाई साहब देखा जाए तो अपने कंटेंट को लेकर के बहुत ही ज्यादा चूजी है और आज तक जितना भी किया है वो कंटेंट ऐसा रहा है कि आपने एक बार अगर देखना शुरू किया तो आप एंड तक जरूर पहुंच जाओगे, बशर्ते आपको स्लो बर्न कंटेंट ज्यादा पसंद हो तो। इसके अलावा आपको vinay pathak दिख जाएंगे जो कि एक तरह का गॉडफादर का रोल प्ले कर रहे हैं। वहीं पे निशांत दहिया जो है एक राइवलरी तरह से कह सकते हैं या फिर कंपटीटर कह लो, वो आते हैं tahir raj bhasin के सामने में। वहीं पे फीमेल लीड रोल में अगर देखा जाए तो फिक्स नहीं है, कभी mauni roy होती है, कभी अनुप्रिया होती है, इसके अलावा एक और है वो भी रहती है। इसके अलावा बताना चाहूंगा कि जब भी कोई पुरानी कहानी दिखाई जाती है तो उसके अंदर में hero का एक खास दोस्त होता है जिसके साथ में दोस्ती होती है, आगे चल करके दोस्ताना बढ़ता है, फिर कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स आते हैं और फिर धीरे धीरे जो है उस कहानी को पकाया जाता है। तो ये सभी लोगों ने मिलकर के अपना परफॉर्मेंस तो टॉप नॉच दिया है। और खास करके अगर tahir raj bhasin की अगर बात की जाए तो भाई उनका स्टाइल और उनका डायलॉग डिलीवरी बीच बीच में मुझे अमिताभ बच्चन की याद दिला रहा था, जैसे सेवेंटीज एटीज में उनका डायलॉग डिलीवरी होता था बिल्कुल वैसे ही। लेकिन हाँ, आपको काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा ये कैरेक्टर। vinay pathak का जिस तरह से बीच बीच में पहेलियां आती है उसको सुलझाने की चुल आप में भी आना शुरू हो जाएगा कि ये जो सवाल किया गया है वो सवाल का जवाब क्या हो सकता है। एंड the सबसे चोमू कैरेक्टर मुझे लगता है द निशांत दहिया, जो कि एक बच्चा का रोल प्ले कर रहा था पहले, उसके बाद से एक मिस्ट्रेस के अंदर में खुद काम करना शुरू कर देता है। ये काफी ज्यादा मतलब अजीब लग जाता है लेकिन काफी इंटरेस्टिंग भी रहता है एट the same time. जब इतनी सारी चीजें आपको अच्छी बता ही रहा हूं तो एक चीज और बता देना चाहिए कि ये वेब सीरीज जो है मिलन लूथरिया ने बनाया है और इनका कंटेंट स्टाइल भाई पूरे तरह से डायलॉग पे खड़ा रहता है और लार्जर देन लाइफ वाले सेट्स के वजह से। और आपको एक चीज तो मानना पड़ेगा कि मिलन लूथरिया अपने टाइम अपने एरा को दिखाने में हर वक्त कामयाब होते हैं, भले से वो once upon a time in Mumbai हो या फिर द डर्टी पिक्चर हो। इस बार जो है Sultan Of Delhi इसमें भी वही मैजिक लेकर के आए हैं। और अगर डायरेक्शन समझना हो तो अगर आपने once upon a time in Mumbai enjoy किया है, अगर आपने द डर्टी पिक्चर एंजॉय किया है या फिर टैक्सी नंबर नौ दो ग्यारह आपने एंजॉय किया है तो ये कंटेंट भी डेफिनेटली आपको अच्छा लगेगा। इसके बाद बात करना चाहूंगा कि कंटेंट लेंथ क्या है। भाई कुल मिलाकर के नौ एपिसोड है, हर एपिसोड आपको छत्तीस से पैंतालीस मिनट के बीच का मिलेगा और जो नौ एपिसोड है हर एपिसोड आपको एंड में जो है एक क्लिफ हैंगर दे करके जाता है, बिल्कुल इस वेब सीरीज के क्लाइमेक्स के जैसे। अगर इस वेब सीरीज को अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है तो डेफिनेटली इसका पार्ट टू भी आएगा, क्योंकि कहानी कुछ इस तरह से अधूरा छोड़ा भी गया है, लेकिन अधूरे होने के साथ साथ ये पूरा भी है। यानी अगर आप एक ही सीजन में कहानी खत्म करके अच्छा फील करना चाहते हो तो वो सेटिस्फैक्शन भी ये वेब सीरीज जरूर देती है। तो चलो एक छोटा सा रिकैप कर लेते हैं। Background music, performance, direction, screenplay, यहां तक के सेट डिजाइन, सब कुछ आपको टॉप नॉच लगेगा। डायलॉग डिलीवरी को सबसे ज्यादा एंजॉय करोगे। भासिन के एटीट्यूड आपको बहुत ज्यादा लुभाएगा। बात अगर पेरेंटल गाइडलाइंस की की जाए तो भाई ये वेब सीरीज गलती से भी अपने पेरेंट्स या फिर अपने फैमिली मेंबर के साथ में बैठ करके मत देख लेना, वरना बहुत जूते पड़ने वाले हैं। आप समझ लो कि सीन किस तरह के हैं। लिटरली जो किस सीन्स है वो काफी ज्यादा हॉट और बहुत ही सेंसुअल रखा गया है, पता नहीं क्यों, लेकिन जो भी था वर्थ it था। So that was my honest reaction for this web series. What's your take, please do comment. अगर आपने नहीं देखा तो डिज्नी हॉटस्टार पे जाकर के आप स्ट्रीम कर सकते हो और थॉरली एंजॉय कर सकते हो। यहां तक वीडियो देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो, जबरदस्त रहो।